स्टार्ट।
babakikharikhoti चैनल पर आप सबका स्वागत। मेरे, मेरा नाम है संदीप आर के सिंह और बाबा रामदास जी का बहुत बहुत स्वागत। बाबा जी राम राम, जय श्री राम।
जय हो, जय हो, जय श्री राम।
बाबा जी, अभी जो हमारी आपकी बातचीत लगातार हो रही थी और दर्शक बहुत, अ, अपेक्षा कर रहे थे कि आज का अपडेट क्या है, ये जो खिलवाड़ चल रहा है आंदोलन के नाम पे, किसान आंदोलन जो कि एक विशुद्ध जो है आड़ती आंदोलन है, ये तो फ्लॉप हो गया। तो मतलब ये तो पिछली बार की तरह इतना, अ, मतलब ना मीडिया जा रही है ना कुछ हो रहा, ये तो इनको कहीं से कोई समर्थन नहीं है और ये अपनी धार खो दिए हैं। हो क्या गया है इन लोग को, मतलब क्या दिक्कत क्या रही है इन लोग को, ये अपनी अहमियत क्यों नहीं जता पाए सरकार को या जनता को? जी बाबा जी।
तो पहली बात, पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि ये इस बार का ये आंदोलन आड़ती आंदोलन नहीं था। इस बार आड़तियों का इसमें कोई रोल नहीं था। पिछली बार तो आड़तियों की बहुत जबरदस्त फंडिंग भी थी और आड़तियों के इंटरेस्ट थे, क्योंकि वो जो तीन कृषि कानून वाला जो आंदोलन था ना, वो तो बड़ा व्यापक आंदोलन था, उसमें बहुत सारे प्लेयर्स इन्वॉल्व थे। इस बार आड़ती इन्वॉल्व नहीं थे इधर। इस बार तो ये विशुद्ध रूप से कांग्रेस द्वारा प्लान्ड, प्रायोजित, जिसमें थोड़ा सा हित चूंकि आम आदमी पार्टी का भी सद रहा था, तो वो ये कांग्रेस 90% कांग्रेस, 10% आम आदमी पार्टी। और चूंकि आम आदमी पार्टी का एक स्टेक इसमें इसलिए आ जाता है क्योंकि आम आदमी पार्टी की सरकार है Bhagwant mann की। तो सर लेटेस्ट तो पहले तो ये रिपोर्ट सुन लीजिए कि Shambhu Border, लोग सिंघू और शंभू में कंफ्यूज होते हैं। सिंघू बॉर्डर टिकरी बॉर्डर वाला जो, जो है वो कुंडली के पास सिंघू गांव है, सिंघू में दिल्ली का और हरियाणा का बॉर्डर है, उसको सिंघू बॉर्डर कहते हैं। पिछला आंदोलन सिंघू बॉर्डर पे था, दिल्ली के बॉर्डर पे। ये Shambhu Border है। शंभू जो है राजपुरा और अंबाले के बीच में जो घग्गर नदी का जो पुल है, वहां पे एक गांव है शंभू। तो Shambhu Border और उधर खनौरी। जी,
जनता की सुविधा के लिए आ, ये बात आप क्लियर करना चाहते हैं कि आ, Shambhu Border हरियाणा और पंजाब के बॉर्डर पर है,
हाँ,
और पिछला वाला जो था वो दिल्ली और हरियाणा के बॉर्डर पे था।
सिंघू हरियाणा जी।
ठीक।
तो
इस समय जो है, जब ये पिछली बार दिल्ली के सीमा तक पहुंच गए थे, अब ये नहीं पहुंच पाए हैं, अब ये हरियाणा और पंजाब के बॉर्डर पर ही अटके हुए हैं।
यही सच है।
तो जी जी तो तो हरियाणा में घुसने के लिए जो पांच छह एंट्री पॉइंट्स है उसमें दो मेन है, एक संगरूर जिले और जींद जिले की जो बॉर्डर है उसको खनौरी बोलते हैं, Khanauri बॉर्डर और Shambhu Border. तो हरियाणा पुलिस ने इन बॉर्डर्स पे ही इनको सफलतापूर्वक रोक लिया। और कोई बात नहीं, ये इतना संदीप भाई इतना पीछे, मेरे तो पीछे दुनिया काम करती रहती है। तो आ, तो यहाँ पे हरियाणा पुलिस ने सक्सेसफुली इनको रोक लिया। क्यों? क्योंकि केंद्र सरकार से स्पष्ट निर्देश था कि अब की बार ये दिल्ली तक नहीं पहुंचने चाहिए। तो उधर दिल्ली तो तब पहुंचेंगे ना जब हरियाणा में घुसेंगे, और दिल्ली पहुंचने के लिए हरियाणा से ही होकर गुजरना होता है। ये स्टोरी मैं आपको वो बंसीलाल रोड वाली आपको सुना चुका हूं। तो सर अब बात यह कि पिछली बार कैसे पहुंच गए थे? पिछली बार भी यही हरियाणा पुलिस थी, यही खट्टर साहब थे, पर पिछली बार तो इन्होंने वो जेसीबी और पोकलेन और हाइड्रा मशीनें लगा के बैरिकेड तोड़ के और ये दिल्ली तक पहुंच गए। और क्यों? क्योंकि केंद्र सरकार ने कहा था कोई बात नहीं यार, आने दो, आने दो। नहीं तो सर ये <laughs> अब एक बात बताइए ना कि किसी भी स्टेट की सर पुलिस तो पुलिस होती है, होमगार्ड को लगा देंगे ना, होमगार्ड को तो वो भी नहीं <laughs> जाने देंगे। पिछली बार केंद्र सरकार ने अलाउ किया था, that is why Khattar allowed them to come up to Singhu. इस बार खट्टर को आदेश था भाई नहीं जाने देना तो ना। तो सर इनको एक बात समझ में आ गई, इनको नहीं पूरे देश को। वो हुआ कैसा, मैं एक बड़ी भोजपुरी की एक कहानी सुनाता हूँ। एक छोटा सा बच्चा था, छोटा सा, दो तीन चार साल का, तो वो अपनी सुसु जो है ना वो अपने बाप को दिखाता था, तो तो अपनी पापा, तो बाप हंसता था, my cute baby. तो, तो फिर वो थोड़ी देर बाद फिर पापा, तो पापा क्या बोलते थे, मैं सोना बेबी, मेरा प्यारा सा बच्चा। फिर जब वो थोड़ा सा बड़ा हो गया ना, जब आठ सात आठ साल का, तो फिर उसने यही काम किया, तो पापा ने फिर कहा मेरा सोना जो बच्चा, मेरा बच्चा। तो किसी ने उसको समझाया कि बेटा पापा को सुसु नहीं दिखाते क्योंकि पापा के पास आगे दर्शक और आप सब समझते हैं। सर पापा को, sir moral of the story is, समझ गए कि समझाऊं? सर पापा को कभी, पापा को कभी सुसु मत दिखाओ, और पापा को don't teach papa how to F word. Sir तो सर कुछ लोगों को ये गलतफहमी हो गई थी, वो पापा को सिखाने लग गए थे। और सर एक बात बताऊं, फादर्स are ना, दे लव their kids. अगर बाप अपने आप को बच्चा समझ के ट्रीट कर रहा है तो सर बाप के मुंह पे, बाप के सिर पे मूतना नहीं। जी।
बाप कौन और बेटा कौन, प्लीज एक्सप्लेन this.
वो छोड़, वो दर्शक, दर्शक
नहीं है, नहीं, अरे नहीं, अब चाहिए एक्सप्लेनेशन जब।
नहीं, सत्यपाल मलिक सर, सत्यपाल मलिक की तरह सब सी एच एस एफ और नहीं ना है, सब, सब लोग सत्यपाल मलिक नहीं ना होता है। खैर छोड़िए। अब now, Now let us discuss कि this agitation is flopped, now it's official, क्योंकि हरियाणा पुलिस ने स्पष्ट कर दिया।
yes.
कल एक वीडियो आई थी जिसमें हरियाणा पुलिस के जवान वो आरएफ वाली वर्दी लाल नीली वाली पहन के, अब वो आरएफ थी या जो भी थी, they were sitting on the borders और सामने पब्लिक जो है खड़ी थी। उसी से तेवर पता लग रहे थे कि वो now it's final कि हरियाणा पुलिस नहीं घुसने देगी। तो फिर लोगों को समझ में आ गया और, और लोगों को बाद में समझ में आ गया, Bhagwant mann को समझ में आ गया कि नहीं ये तो हम ग-, हम अंडर एस्टिमेट कर रहे थे और ये तो हमारे ही गले पड़ गया। तब उन्होंने तो ये Shambhu Border और दिल्ली में प्लान किया था ना Agitation और ये सारा बवाल, वो तो सर उनके, उनके तरफ, उन, उनके आंगन में होने लग गया सब। तो सर कल वो समझ गए कि नहीं अब ये जो हमारा जो गेम प्लान था ये फेल हो गया। अब सर मोदी ने या केंद्र सरकार ने इस Agitation को कैसे फ्लॉप कराया, कैसे फेल किया? सबसे पहले तो सर मोदी ने इतनी सक्सेसफुल घेराव किया कि जो लेजिटिमेट वो किसान संगठन जिन, जिनका कुछ फेस है हरियाणा में, पंजाब में और उत्तर प्रदेश में, उनमें से कोई भी इसके लिए राजी नहीं हुआ। जब कोई भी राजी नहीं हुआ तो इनको मजबूरन, जो ऑर्गेनाइजर थे इनको मजबूरन नए चेहरे खड़े करने पड़े। और किसान संगठन का मैं और आप कल मिलके एक नया बना लेते हैं। खाली गा-, अच्छा, किसान संगठन बनाने के लिए गाड़ी पे खाली एक बोर्ड <laughs> लगाना होता है, किसान संगठन बन जाते हैं। तो सर पहली बात तो किसान संगठन नहीं आए। दूसरी बात है मांगे थी नहीं, जो मांगे थी वो क्लियर नहीं थी, इसलिए उसमें फिर वो पेंशन भी और सरकारी नौ-, वो नौकरी भी थे तो मनरेगा भी दो, तो बिजली के बिल माफ करो, तो मतलब दुनिया भर के उसमें मांगे जोड़ी गई। तीसरी चीज सर पब्लिक सपोर्ट बिल्कुल नहीं था।
क्यों? क्योंकि पिछले डेढ़ साल में पंजाब में इतने आंदोलन हुए, इतने आंदोलन हुए, हर तीसरे दिन रेलें, बसें, सड़कें जाम हुए, इसका घेराव, उसका घेराव, इस नेता का घेराव, इस मंत्री का घेराव, मुख्यमंत्री का घेराव, चंडीगढ़ का घेराव, उधर बंदी सिंहों के लिए मोहाली में जो है महीनों तक धरने चलते रहे, बंदी सिंहों को छोड़ो, मांगों की कमी नहीं थी, एजिटेशन की कमी, हर तीसरे दिन पंजाब में एक बड़ा एजिटेशन होता। ओआरओपी वाले जी।
आपने जो कि बहुत सारे आंदोलनों की बात की, तो मुझे दो मुख्य आंदोलन याद आते हैं कि Bhagwant mann के घर के सामने भी एक किसान आंदोलन हुआ था msp की डिमांड डिमांड लेकर, क्योंकि भगवंत मान Bhagwant mann के वीडियो चल रहे हैं कि ओ जी मैं तो सारे msp बाईस पे दे दूंगा, बाईस हमारी सरकार आएगी तो हम ना बाईस फसलों पे msp दे देंगे। और जब ऑफ कोर्स भाई जब तुम पब्लिकली चुनाव से पहले ये बात बोल रहे हो तो कोई तो तुम्हारे पास पहुंचेगा ना कि भाई दे दो अब msp, क्या दिक्कत है। तो Bhagwant mann ने अपने घर के सामने, मुख्यमंत्री आवास के सामने गोलियां चलवाई थी और एक किसान मर गया था। ये मैं आपसे जानना चाहूंगा। दूसरी बात, एक अमृतपाल आंदोलन चालू हुआ था अचानक से, रेल रोको, और पंजाब में जो अंदरूनी चल रहा था, और आपने अपने वीडियो पे, अपने चैनल्स पे बहुत क्लियरली बताया था कि पंजाब में माफियागिरी की अराजकता चल रही है इस समय।
सर पंजाब में ना, पंजाब में
दोनों से मैं दोनों बात पे मैं आपसे जानना चाहूंगा सर।
पंजाब में पिछले एक डेढ़ दो सालों में इतना कुछ चला है कि आप गिन नहीं सकते। अच्छे अच्छे लोग काउंटिंग भूल जाएंगे। भाई एक तरफ तो अमृतपाल सिंह का पूरा वो चल रहा था एजिटेशन, उसमें इन्होंने जो है अराजकता का नंगा नाच, गुरुद्वारों में घुस जाना, वहां से फर्नीचर उठा लाना, और दुनिया भर के हैं। उसके बाद डिफरेंट ग्रुप्स का नौकरी के लिए हमने टेट पास कर लिया, हमको ये लगा दो, हमको ये नौक, पक्की नौकरी दे दो, हर एक डिपार्टमेंट। उसके बाद रोडवेज कर्मचारियों का एक अलग आंदोलन चल रहा था। रोडवेज कर्मचारी को इन्होंने क्या किया कि इनके भाई इन, हालत तो इनकी एकदम खस्ता है, तो उन्होंने कहा कि महिलाओं का फिफ्टी परसेंट जो है आ, वो फिफ्टी परसेंट तो वही पैसेंजर है ना महिलाएं, तो उनका किराया माफ कर दिया पंजाब के अंदर। पंजाब की कोई भी महिला जिसके पास पंजाब का आधार कार्ड है और वो पंजाब के अंदर ट्रेवल कर रही है तो उसका किराया माफ है। सर बसों के किराए इधर बहुत ज्यादा हो गए हैं।
तो अब हुआ क्या उससे कि अच्छा यहाँ पे क्या है कि उन्होंने पनबस नाम का एक निगम बना रखा है, उस निगम के एक तरह से वो एक प्राइवेट निगम है कि भैया आपके लिए हमने एक हजार ये बसें खरीद दी हैं, अब इसकी किश्त आपने चुकानी है इस बस की। तो वो कंडक्टर रोज बस लेके जाता है, जब पैसे लेके आता है तब उससे वो पनबस जो है उस बस की किश्त चुकाती है, उसी से उनको सैलरी मिलती है। ड्राइवर कंडक्टर सब ऑन कॉन्ट्रैक्ट है। आपने इधर बीबियों का किराया माफ कर दिया, अब वो कहते हैं जी ना हमारी ना सैलरी नहीं मिल रही और पनबस की बसों की किश्त टूट रही है। वो रोजाना हड़ताल पे रहते थे, डेली उनका Agitation चलता था। अब क्या हुआ कि जब बीबियों का किराया माफ हो गया तो बीबियां सारी सरकारी बसों पे शिफ्ट हो गई, तो बेचारे प्राइवेट, अच्छा प्राइवेट बस ऑपरेटर्स का एक बहुत बड़ा सिंडिकेट, सबसे बड़ा अगर प्राइवेट बस ओनर्स का सिंडिकेट अगर कहीं है तो वो पंजाब में है। उनके, उनका सर्वाइवल मुश्किल होगा। क्यों? क्योंकि उनका 50% क्लाइंटेल ही सीधे सीधे सरकारी बसों में शिफ्ट हो गया। तो सरकारी निगम सरकारी बसों का भट्टा बैठ गया, प्राइवेट का भट्टा बैठ गया। वो आए दिन उनका कभी यहाँ चक्का जाम, कभी यहाँ हड़ताल। अमृतपाल सिंह का चल ही रहा था, सरकारी कर्मचारियों का चल ही रहा था, प्लस किसानों का, प्लस रंगदारी, वसूली, लॉ एंड ऑर्डर। पता ही नहीं चलता था कितने गैंग ऑपरेट कर रहे हैं। कनाडा से फलाने का फोन आ रहा है, ये दे दो जी, उसके घर पे फायरिंग हो रही है। लॉ एंड ऑर्डर का तो बहुत ही बुरा हाल था ना पंजाब में। सर पंजाब की जनता त्रस्ता, मतलब त्राहि त्राहि कर रही थी पिछले दो साल से। अच्छा, जब देखो तब चक्का जाम। अभी पीछे इन्होंने क्या किया, एन एच फोर्टी फोर पे दो दिन एम, गन्ने का msp मांगने के लिए। अच्छा, मांगते भी कितने, सीधे पांच सौ साढ़े पांच सौ रुपए, अब दो सौ रुपए बढ़ा दो हमारा msp गन्ने का। Bhagwant mann ने खैर आठ ग्यारह रुपए बढ़ाए। उसके लिए दो दिन उन्होंने पहले रोड जाम किया, तीसरे दिन रोड के बगल में ही जो main Delhi Amritsar rail line है वो जाम कर दी। तो सर पब्लिक तंग आ, आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी? क्यों रोज जिस, अच्छा एक एक बार बीस बीस तीस तीस जगह। आज पंजाब में कितने चक्का जाम हैं लोग गिन नहीं पाते थे, और हर तीसरे दिन ये स्टोरी थी। ऐसे में सर पब्लिक सपोर्ट इस आंदोलन को बिल्कुल नहीं था। जी।
इतनी अराजकता और इतना चक्का जाम ये सब पंजाब में हो रहा है, आपने बताया, मीडिया ने क्यों नहीं बताया? इतनी अराजकता पंजाब में फैली हुई है जो कि एक समय में बिहार जैसी हालत थी, आज पंजाब की वो हालत है, हत्याकांड हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। मीडिया ने क्यों नहीं बताया ये बात?
जब बीआरटीएस का पैसा देना था दिल्ली को, मेरठ वाली रैपिड ट्रांसपोर्ट का, तो सुप्रीम कोर्ट ने बुला के पूछा था कि है, बोला जी हमारे पास पैसा है ही नहीं, कहाँ से दें? बोला एक बार बताओ पब्लिसिटी में कितना पैसा खर्चा किए हो? तो बता ग्यारह सौ करोड़ रुपया। आम आदमी पार्टी का दिल्ली का, दिल्ली गवर्नमेंट का पब्लिसिटी बजट था ग्यारह सौ करोड़ रुपया। उसी तरह पंजाब का है। मीडिया के मुंह में तो सर रुपया ठूंस देते हैं ना, जो फ्रंट पेज विज्ञापन छपता है पूरे इंडिया में। मतलब यदि पंजाब में कोई, पंजाब में आम आदमी क्लिनिक बन रहा है, गोवा के और गुजरात के अखबारों के फ्रंट पेज पे पूरे पेज की जो है विज्ञापन छपता है Bhagwant mann का। तो सर मीडिया तो बेचारा भौंकता हुआ कुत्ता है, उसके मुंह में नोट, नोटों का बंडल ठूंस दो। अभी सर आपके मुंह में मैं अभी कुछ ठूंस दूं तो आप क्या मेरे से सवाल पूछ पाएंगे? तो मीडिया सर कुख्यात है आम आदमी पार्टी तो विज्ञापन देने के लिए। जी,
इसीलिए मैंने और आपने अपनी जो है आर्थिक व्यवस्था अपने स्वयं पे निर्भर रख रखी है, किसी और पे निर्भर ना हो, ताकि कोई और हमारे मुंह में आ, पैसा ना ठूस पाए कि हम जो कर रहे हैं वो ना कर पाए, जो बात कर रहे हैं वो ना कर पाए। अपनी आर्थिक व्यवस्था अगर यदि मेरे अपने हाथ में है और मैं उससे संतुष्ट हूँ तो मैं तो वो बात करूंगा जो मैं करना चाहता हूँ। ये मीडिया वर्ग, इसीलिए मैं, मेरा सवाल यही था, जनता को क्यों नहीं पता है कि पंजाब में इतनी अराजकता है? यही समस्या है सर।
क्योंकि जो, क्योंकि जो बताने वाला है, जो गार्ड डॉग है, उसके मुंह में नोटों के बंडल ठूंस रखे हैं इन्होंने। वो जो विज्ञापन है ना, वो मीडिया को चुप करा देता है, फिर वो चाहे प्रिंट मीडिया हो चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो। हाँ, अच्छा, हमको भी चुप कराने का इन्होंने अभी एक भाना सिद्धू है, उसको जेल में बंद कर, वो, वो एक यूट्यूबर है, खैर वो, वो भी एक संदिग्ध कैरेक्टर है, वो अलग बात है। अभी एक और यूपी से एक यूट्यूबर को ये लोग पंजाब पुलिस घुस के उठा के लाई है, रचित, क्या नाम है उनका? हम्म,
रचित जी ने अरविंद केजरीवाल के बेटे पर वीडियो किया था कि उनका बेटा जो है अ, अरविंद केजरीवाल के घर में जो चार ट्रेडमिल लगी हुई हैं, ट्रेडमिल का किराया उठाता है दस लाख रुपए पर महीना। अरविंद केजरीवाल ने अपने घर में ट्रेडमिल खरीदा नहीं है, किराए पे रखा है, और उसका किराया जो है दस लाख रुपए पर महीना है, जो उसके लड़के पुलकित केजरीवाल के अकाउंट में जाता है।
और वो तो सरकार
और ये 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 खबर जब रचित ने ब्रेक की तो रचित अपने घर के किसी परिवार की शादी में जा रहे थे, वहां से उनको उठा लिया गया था।
जी।
यूपी में पंजाब पुलिस आई थी शादी वर्दी में, उसने उठाया था।
तो सर बात यह है, तो इस आंदोलन को इसलिए समर्थन आम लोकल पंजाब की पब्लिक का समर्थन इसलिए नहीं मिला क्योंकि पंजाब की पब्लिक इनके आंदोलन आंदोलनों से तंग आ चुकी, बुरी तरह तंग आ चुकी है। इनकी अराजकता, इनकी लॉलेसनेस से वो बेचारे पहले ही त्राह त्राह कर रहे हैं। अच्छा, तो ये तो हो गया लोकल सपोर्ट नहीं था। हरियाणा पुलिस और हरियाणा सरकार एडमेंट थी कि चाहे कुछ हो जाए हरियाणा में नहीं घुसने देंगे। तीसरा सर, चलिए मैंने मैं तो अपने वीडियोस में हमेशा पूछता हूं कि चलो भाई पंजाब वाले नहीं आ पाए, ट्रैक्टर तो चार लाख ट्रैक्टर तेल भरवा के खड़े थे टिकैत साहब के, वो कहाँ गए? क्यों? और चार पांच लाख ट्रैक्टर तो हुड्डा साहब के पास भी हैं रोहतक सोनीपत झज्जर में, वो क्यों नहीं आए? तो सर टिकैत साहब के ट्रैक्टर तो जयंत भाई ले गए, वो ब्रिगेडियर सूर ब्रिगेडियर सूर्यदेव सिंह ने निकाल लिए थे ना गेंडा स्वामी के मिसाइल के
Fuse conductor,
fuse conductor. तो टिकैत साहब के चार
fuse conductor Genda Swami, fuse conductor.
तो चार लाख जो ट्रैक्टर टिकैत साहब के थे वो उनकी चाबी तो ले गए जयंत बाबू, और दिल्ली हरियाणा वालों की चाबी तो पहले दिन से हुड्डा साहब के पास थी। और सर एक बात बताऊं, हालांकि इस पे एक अलग वीडियो बनती है, मैं आपको हिंट दे रहा हूं। हरियाणा में एक बहुत तेज अफवाह फैली हुई है कि हुड्डा साहब सब परिवार कभी भी ब्रेकफास्ट करने नड्डा साहब के, हुड्डा नड्डा हुड्डा नड्डा भाई भाई। <laughs> सर ये कभी भी आ सकती है खबर। अच्छा आ रही है कि नहीं आ रही है पता नहीं, पर नड्डा साहब सबको बताते फिर रहे हैं कि हुड्डा साहब क्या खाओगे ब्रेकफास्ट में। तो सर ट्रैक्टर हुड्डा साहब ने नहीं आने दिए, क्यों? क्योंकि वो मैं थ्योरी आपको और अपने दर्शकों को पहले कई बार बता चुका हूं कि खट्टर तो ये चाहता है पंजाब भी ट्रैक्टर घुसने नहीं देगा, और वो तो ये चाहता है कि हरियाणा वाले करें उत्पात, वो उसको सूट करता है। हरियाणा के जाट सड़क पे जितना ज्यादा उत्पात करेंगे उतना खट्टर को फायदा होता है। ये बात हुड्डा को समझ में आ गई है कि ना ना ना, हमने अगर उत्पात कर दिया जी।
एक बात और समझ में आ गई सर, चौबीस के बाद मोदी जी आ रहे हैं और केंद्र सरकार से पंगा लेके, वो तो मोदी जैसा जीवट था जो सोनिया गांधी के यूपीए के काल के बाद दस साल टिक गया और यूपीए की तमाम, मतलब क्या नहीं घोड़े खोल दिए थे सोनिया ने और अहमद पटेल ने मोदी जी के खिलाफ। पर आज मोदी जी हैं और इन लोग के इतने कुकर्म है साहब, इतने कुकर्म है कि ये तो कहीं भी फंस जाएंगे। मुलायम चुपचाप बैठ के अपने घर में निपट लिए, मायावती शांत बैठी हैं। कौन है जिसको नहीं पता है कि मैंने अभी इतने पाप कर रखे हैं कि किसी एक पाप पे भी उंगली रख दी तो मैं निपट जाएंगे। और हुडा, हरियाणा हुडा, गुड़गांव, केपी सिंह, रॉबर्ट वड्रा, प्रियंका गांधी।
मैं आपको बताऊं संदीप भाई, मैं आपको बताऊं, अभी आपका आपसे ये फोन करने से पहले ना मेरे एक मित्र थे, मैं उनसे बात कर रहा था, तो तो मैं और वो डिस्कस कर रहे थे, हरियाणा के ही हैं। तो मैंने बोला भाई हुड्डा नड्डा भाई भाई, तो उसने बोला पर यार हुड्डा आएगा क्यों, बीजेपी हुड्डा को ऐसा क्या दे देगी? तो मैंने कहा भाई बीजेपी कुछ दिया नहीं करती, बीजेपी तो एक के बात कहती है कि भाई तू बाहर रहेगा या जेल जाएगा। <laughs> तू बाहर रहेगा या जेल जाएगा? तो बोला बोला भाई साहब कुछ मत दो, अपना बाहर टेक दो बस, मैंने जेल नहीं जाना।
सर बीजेपी ने मायावती को क्या दिया है?
वो यही
मुलायम सिंह को, मुलायम सिंह को क्या दिया था?
यही दिया था कि आपको हम जेल में नहीं डालेंगे।
अभयदान।
अभयदान।
अभयदान नाम की एक शरण में आ जाओ, अभयदान ले लो। अजीत पवार को क्या दिया है?
हाँ, और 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 राज्यसभा में रह के अपनी पार्टी चलाते रहो, राजनीति करते रहो, देश हमें चलाने दो, आप पार्टी चलाओ।
सर अजीत पवार को क्या दिया है?
यही
अशोक चौहान को क्या दिया है?
यही
अज अशोक चौहान की बेटी को क्या दिया है? शरण में रहो, चुपचाप रहो।
हाँ, जेल जे,
जगदम्बिका पाल को सर क्या दिया है? नरेश अग्रवाल को क्या दिया है? संजय सेठ को क्या दिया है? संजय सेठ यूपी के लखनऊ के शालीमार डेवलपर्स के सबसे बड़े डीएलएफ, मतलब बहुत बड़ी हस्ती हैं। नरेश अग्रवाल बहुत बड़ी हस्ती थे सपा के। इन सबको क्या दिया है? आखिरी बार किसने इनका नाम सुना? मीडिया में सुना था। अभय दान है बस, चुपचाप पटाए रहो। नहीं खैर, तो हुडा के जितने, जी आप बताएं सर।
तो सर अभी लेटेस्ट तो लेटेस्ट आज की रिपोर्ट ये है कि हरियाणा में 40 जगह N H forty four, that means Ambala से लेके दिल्ली वाला जो ये पानीपत करनाल वाला था, उस पर 40 जगह बैरिकेड्स लगाए गए थे, ट्रैफिक को रेगुलेट करके चेक करके जाम। तो सर एनएच पे तो अगर हल्का सा भी रेगुलेशन हो तो लंबे लंबे जाम लग जाते हैं ना। तो आज वो बैरिकेड्स हटा लिए गए और सिंघू और टिकरी बॉर्डर पे जो बैरिकेडिंग की गई थी वो पक्की बैरिकेडिंग थी, उसमें बड़े कंक्रीट वाले बैरिकेड्स वो वो आज हटाए हटाए जा रहे हैं। तो कहने का मतलब अब right from Ambala to Delhi वो ट्रैफिक स्मूथ हो गया है। अब जो सिर्फ जो दो बैरिकेड बचे हैं या वो जो हरियाणा पंजाब से हरियाणा की जो एंट्री पॉइंट्स हैं वो बैरिकेड बचे हैं। इन्होंने बोल दिया कि अब हम कैंडल मार्च निकालेंगे, उनतीस तक हमारा दिल्ली मार्च स्थगित है। तो हरियाणा पुलिस जानती है कि वो आगे भी स्थगित रहेगा, but let them formally announce the withdrawal of the agitation. उसके बाद वो शंभू और वो Khanauri बॉर्डर खोल दिए जाएंगे। इस बीच राहुल जी के बारे में एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आई है कि वो न्याय यात्रा बीच में रोककर 27 और 28 को मसाज कराने कहीं बाहर जा रहे हैं। और उनको अच्छा, उनको बाहर घूमने का सबसे अच्छा बहाना एक होता है कि उनको ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज और हेवर्ड यूनिवर्सिटी जो है वो <laughs> स्पीकर का न्योता दे देते हैं कि आइए हमारे यहाँ आप लेक्चर दे जाइए।
अभी तो कैम्ब्रिज जा रहे हैं सर, इंटेलेक्चुअल मसाज।
नहीं, हेवर्ड में जा रहे हैं।
नहीं नहीं, इंटेलेक्चुअल मसाज।
हेव, हेवर्ड, हाँ, चलिए वो एक ही बात है। तो वहां जा रहे हैं वो सत्ताईस अट्ठाईस को, और वहां पे फिर वहां से वो डिक्टेशन लेके आएंगे कि भैया अब इस आंदोलन का क्या करना है।
हम्म।
सर हुआ क्या था कि जब ये आंदोलन प्लान किया गया था ना, तो वो वो एक वीडियो मैं आपके साथ बना चुका हूं, जैसे कैसे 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 वो पूरी क्रोनोलॉजी आई थी। <clears throat> Sir इनको लगा था कि देखिए इंडियन पब्लिक की मेमोरी वाकई बड़ा बहुत शॉर्ट होती है ये तो। तो राम मंदिर का जो यूफोरिया था, राम मंदिर की जो फ्रेंजी थी, राम मंदिर का जो उद्गार थे, तो उनको लगता था कि यदि हम डाइवर्ट कर देंगे किसान आंदोलन की तरफ, और पंजाब के किसान ये सोच रहे थे कि अगर हमें कुछ अच्छे विजुअल्स मिल गए, हाय सानू हाय मार दिता ओए, साडे नाल तो नस्ल कुशी हो रही है, ये हाँ जी।
सर इनके लिए अच्छे विजुअल्स का मतलब है कि इनके लिए एक लाश चाहिए थी इनके अपने इंसान की।
हाँ, वो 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 बेचारा शुभकरण बच्चा मिल गया ना इनको। अभी तक उसका उसका पोस्टमार्टम नहीं होने दिया, अभी तक उसका लास्ट राइट्स नहीं हुआ, उसका दाह संस्कार नहीं हुआ। जिससे कि भारत सरकार को बहुत अत्यधिक जालिम सिद्ध करके रोया जा सके। तो इनको लगता था कि इस इन विजुअल्स के आधार पे आम आदमी पार्टी को लगता था कि वो राम मंदिर से उपजी हुई जो वो जो मोदी का ग्राफ बहुत ऊपर चले गया, इन्हूं थल्ले लियाउण दा इक्को तरीका आ। पर मोदी ने फिर इतने कैलकुलेटिव तरीके से इस आंदोलन को न्यूट्रलाइज किया कि भाई जो लोग आंदोलन कर रहे थे वो पहले भी मोदी के समर्थक नहीं और मोदी को वोट नहीं देते। और पंजाब का हिंदू जो अब तक मोदी का वोटर नहीं था, क्यों? क्योंकि उसके अपने रीजंस हैं कि वो आज तक वो बीजेपी को अब कभी अपने रक्षक की भूमिका में नहीं देख पाता। Right from the seventies and eighties उसको लगता था कि हिंदुओं की रक्षा तो कांग्रेस ने ही की है। तो मोटे तौर पे हिंदू पंजाब में कांग्रेस का वोटर इसलिए रहा क्योंकि सेवेंटीज, एटीज और नाइन्टीज के उस दौर में उसको लगता था कि भाई बीजेपी तो एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, तो कांग्रेस ने ही हमारी रक्षा की है। तो वो ट्रेडिशनली कांग्रेस का वोटर रहा है। इस बार वो उसी के वोट से आम आदमी पार्टी जीती। पर राम मंदिर के मूवमेंट के बाद और मोदी के ये जो पूरा पॉलिटिकल गेम प्लान है, इसमें पंजाब का हिंदू मोदी और भाजपा की तरफ अट्रैक्ट हुआ है और इस चुनाव में वोट दे सकता है एंड लार्ज बल्क में। एक बड़ा एक बड़ा वोट बैंक मोदी की तरफ शिफ्ट हो सकता है। तो किसान आंदोलन नामक एक इस आयोजन से वो उस मोदी के उस पोलराइजेशन का काउंटर पोलराइजेशन करने का एक प्रयास था। परंतु जब मोदी ने इस इस आंदोलन को अभी तक बहुत इफेक्टिवली हैंडल कर लिया है, तो इससे हिंदू वा, वा, वाकई और ज्यादा पोलराइज हो गया मोदी। आज की तारीख में आज पंजाब का हिंदू ज्यादा पोलराइज है मोदी के पीछे। They are happy with the handling of this agitation.
Sir कल मैंने फिल्म देखी आर्टिकल 370 और उसमें एक बेसिक लेआउट दिया गया है कि 370 आर्टिकल कैसे हटाए गए कश्मीर में।
जी।
और ठीक है 2019 में हटा दिए गए, उसके बाद हमने देखा कि आज के समय में कश्मीर के क्या हालात हैं, वहाँ का मुसलमान, वहाँ का एक आम जनता, वो जान अब वो जान गया है कि हम हमारी तकलीफों का जो कारण रहा है वहाँ का नेतृत्व रहा है, चाहे वो फारूक अब्दुल्ला के बेटे उमर अब्दुल्ला और मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी जो है जो थी सीएम थी, वो वो दोनों पार्टियों ने, दोनों परिवारों ने खेल खेला है।
महबूबा
जी।
महबूबा मुफ्ती।
हाँ, महबूबा मुफ्ती, मतलब अब क्या बोलूं, बाप अपने बेटी का नाम महबूबा रख रहा है तो क्या ही बोल दे उसमें। ठीक है। तो अ, कहने का मतलब ये है कि ये दो परिवारों ने कैसे खेला है और आम जनता को कैसे केंद्र सरकार से काट के रखा है। यही पंजाब का भी सीन है। और अब आप जो कह रहे हैं वो उसमें मुझे वही सत्यता दिख रही है। आज की डेट में वही कश्मीर की जनता है जो कह रही है कि हमें तो पता ही नहीं था कि सरकार के, दिल्ली सरकार के बेनिफिट्स का क्या मतलब है। जो काम वहां हो रहा है वो एक अलग मैटर है, that's a different discussion altogether. Punjab की जनता भी शायद वही महसूस कर रही है कि जो आपने कहा कि राम मंदिर और अन्य चीजों से कि मोदी जी ने अपना एक वर, एक स्थापित किया है कि हम आपके भले के लिए हैं। और जो बीच के ये जो मीडियम्स हैं, अकाली हों, कांग्रेस हों या आम आदमी पार्टी के ये जो हैं, या खालिस्तानी हों, या ये जो किसान के नाम पे जो कुछ दलाल आ गए हैं, ये लोग सिर्फ और सिर्फ आपकी जनता की राह में रोड़ा हैं। जनता यदि केंद्र से सीधे संबंध स्थापित रखेगी या वहां के किसान सीधे स्थापित संबंध अपना बनाएगा तो अब उसका जीवन बहुत बेहतर होगा। शायद ऐसी ही बात होगी।
सर एक बात बताऊं आपको, जब मोदी जी ने अचानक तीन कानून वापस लिए थे ना, कृषि कानून, तो सर पंजाब का जो असली किसान है वो दे वर शॉक्ड, अरे ये क्या हो गया, ये तो वापस ले लिए इतने कानून, क्योंकि वो जानते थे कि नहीं ये बहुत अच्छा, बहुत अच्छे कानून है और हमारे फायदे की बात है। तो मैं जो कहता हूं ना कि इस बार पंजाब में इनको पंजाबियों से इस आंदोलन को समर्थन नहीं मिला, खुद किसानों का कोई समर्थन नहीं था। पिछली बार तो सर बड़ा व्यापक जन समर्थन था।
इस बार तो ये ट्रैक्टर किराए पे लाए हैं, इससे किसान कौन है?
एक और नहीं, एक वीडियो और भी आया है जिसमें वो एक किसान जो है बहस कर रहा है तीस हजार और चालीस हजार रुपए वाला, वो एक एक महीने का ठेका था, एक महीने यहाँ बैठना था, एक महीने का लेके आए थे कि जहां भी आंदोलन होगा एक महीना बैठना होगा। And they were being paid, ऐसे आरोप हैं, ऐसे आरोप हैं।
चलिए, आज की जो आपकी बात है उससे काफी चीजें क्लियर हुई हैं कि ये हो गया है फ्लॉप और इसमें कोई किसान नहीं था, इसमें मुख्यतः।
अच्छा, इसमें ये सिर्फ ये आंदोलन फ्लॉप नहीं हुआ है, इसके आगे के भी सारे आंदोलन फ्लॉप हो गए आज।
सर जड़ में मट्ठा डालना इसी को कहते हैं।
एक नहीं नहीं, एक चीज, एक चीज और क्लियर हो गई है। अच्छा इमेजिन कीजिए हरियाणा में आज, राजस्थान में भी आज कांग्रेस की गवर्नमेंट होती, गहलोत साहब होते, हरियाणा में भी हुड्डा साहब की गवर्नमेंट होती, तो फिर क्या, क्या दृश्य देखने को मिलता? आज आप देख लीजिए कि राजस्थान में भी बीजेपी की गवर्नमेंट है, हरियाणा में भी बीजेपी की गवर्नमेंट है, उधर से यूपी में भी बीजेपी की गवर्नमेंट है, तो दिल्ली कितनी सुरक्षित है आप बताइए ना। नहीं तो उधर से सी
ये बहुत बड़ी बात, ये सर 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 ये बहुत बड़ी बात आपने, ये बहुत बड़ी बात आपने कह दी कि दिल्ली सुरक्षित इसलिए है क्योंकि राजस्थान में, हरियाणा में और यूपी में भाजपा की गवर्नमेंट है, उसने दिल्ली की सुरक्षा की है।
इधर से इधर देखिए,
और ये दिल्ली की जनता को समझने वाली बात है, क्योंकि केजरीवाल ने कोई कसर नहीं छोड़ रखी, क्योंकि उसकी उसकी गवर्नमेंट पंजाब में है, उसने वहां से आदमी भेज दिए कि जाके दिल्ली में कब्जा कर लो। और पिछली बार जब किसान आए थे तो पूरा उनको वाईफाई और पता नहीं क्या क्या खुद दे रहा था बैठ के, और जनता से कोई मतलब नहीं था। उसकी सारी राजनीति जनता की तकलीफ की राजनीति है, और भाजपा की राजनीति जनता की सहूलियत की राजनीति है।
एक, अच्छा एक और सिनेरियो सोच के देखिए कि इधर से ये चले जाते msp वाले और उधर से सीएए एनआरसी वाले आ जाते, तो तब दिल्ली का क्या हाल होता? तो सर यूपी में, हरियाणा में और राजस्थान में बीजेपी की वो क्या पूछता था ना, क्या नाम, हाँ वो कौन जात हो, कौन जात हो कि क्या हो जाएगा अगर आ, इंडिया में मुसलमान बहुसंख्यक हो जाएंगे, पूछो ना जाके लंदन वालों से, जबकि बहुसंख्यक भी नहीं हुए हैं, सिर्फ दो चार लाख हुए हैं, सिर्फ दो चार लाख हुए हैं।
रवीश। छह परसेंट, सात परसेंट, फ्रांस में सात परसेंट।
हाँ, जीना हराम करके रख दिया है इंग्लैंड का और फ्रांस का और जर्मनी का। छह ही परसेंट में, सात, अभी सात नहीं है सर, छह है, पांच और छह percent.
सर हम Europe हम यूरोप क्यों जाएं? आप आपके पास कलकत्ता।
The long story short, the point is we have successfully controlled the situation.
और इससे
And I'll tell you, sir, one more one thing. This is so good for the people of Punjab
हाँ।
because they got converted in Pakistan. They got मतलब they got kicked out of Afghanistan. They lived the entire geography of Afghanistan and Pakistan, and last 100 years कुछ नहीं हुआ इनके साथ सिवाय अत्याचार के। और आज ये पंजाब में बैठ के जो है अपनी जड़ें खोद रहे हैं, अपनी कब्र बना रहे हैं। अब जिस डाल पे बैठे हैं उसको काट रहे हैं। समझने की बात है कि भैया ये काम मत करो, बस बस, न जमीन नहीं मिलेगी ढूंढने को। खैर बाबा जी बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी अपडेट और ये सारी बात बताने के लिए, बहुत जरूरी बात है।
चलिए सर।
मैं मैं दर्शकों से चाहूंगा कि बाबा जी का चैनल ये सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप, मैं जानता हूं कि बाबा जी के चैनल पे जो दर्शक हैं वो बहुत सुधीजन है, ज्ञानवान है, ठीक है, अच्छी बात है, आप जानते हैं इस, इन बातों को, पर आप एक लाइक करते हैं, आप एक शेयर करते हैं, तो होता क्या है कि जो कुछ हो सकता है कोई एक नई जनता हो जिस तक ये बात पहुंचे, वहां तक इस बात को ले जाने का कार्य आपका लाइक और आपका शेयर करता है, वहां भी तो ये बात पहुंचे ना, क्योंकि ये बहुत जरूरी बात है हमारी आपकी पीढ़ियों की, हमारी आपके बच्चों की बातें हैं ये। और चैनल सब्सक्राइब इसलिए करना है क्योंकि ये ऐसी बातें लगातार आती रहेंगी। बाबा जी जो जमीन पे रख के आपने कि-, देखा कि कितने किसानों से, कितने लोगों से, जमीन से निकाल निकाल के लोगों से बात की है। दिल्ली के टीवी मीडिया क्या बात करेंगे जो बाबा जी ने आपके सामने जो लोग रखे हैं आपके सामने। कृपया चैनल सब्सक्राइब करें और ये वीडियो शेयर करें, लाइक करें। ये रिक्वेस्ट है हमारी, अपने लिए करें, हमारे लिए मत करें, अपने लिए करें। बहुत बहुत धन्यवाद बाबा जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर, नमस्कार sir, ठीक है sir, good night.
Thank thank you Sandeep भाई, thank you very much. Good night.